कहाने के सुरुवात में हम एक फैमिली को देखते हैं, जिसमें हैस्बेंड का नाम इवान और वाइफ का नाम कैरेन होता है, ये दोनों अपने बच्चे के साथ बड़ी खुसी से रह रह होते हैं, कैरेन एक आर्ट गैलरी में काम करती थी, तो वहीं इवान एक साथ बीच ट्रीप पर घूमने का प्लान बनाती हैं, लेकिन में मौके पर इवान को आर्किटेक्चर का अर्जिंट काम आने की वज़ह से वो अपने फैमिली के साथ नहीं जा पाता, इसलिए अकेले ही केरेन अपने बच्चों के साथ बीच ट्रीप पर घूमने चली जाती है, और इवान अपने डॉक के साथ घर पर ही रह जाता है, रात को जब इवान अपने आर्किटेक्च का जरूरी काम कर रहा होता है, तब ही उसके घर का बेल बसता है, और जब वो दरवाजा खोलता है, तो उसे दो लड़कियां बारिस की वज़ह से भीगी हुई दिखाई देती हैं, जिन में से एक का नाम बेला और दूसरी का नाम जेनेसिस था, वो इवान को बताती हैं कि हम लोग पार्टी में जा रहे थें, लेकिन अचानक हम रास्ता भटक गए, और बारिस के कारण हमारे फोन्स भी भीग कर बंद हो गए हैं, उनकी ये बात सुनकर इवान उसकी मदद करनी के लिए उन्हें अपने घर के अंदर आने के लिए कहता है, जहां सबसे पहले वो उन्हें टॉल्स देता है, और साथ ही एक लड़की को आईपेड भी देता है, ताकि वो अपने पार्टी का लोकेशन ढून पाए, वो लड़की आईपेड पर सर्च करके देखती है कि उसकी पार्टी का लोकेशन यहां से बहुत दूर है, इसलिए इवान उन दूनों के लिए एक कैप बुक करता है, जो 45 निट में यहां पहुचने वाली थी, अब क्यूंकि वो दूनों लड़कियां बारिस में काफी ज़्यादा भीग चुकी थी, इसलिए वो इवान का बातरूम यूच करके फ्रेस होकर इवान के पास जाती है, जहां इवान उसके लिए काफी बना रहा था, इसके बाद इवान उसके साथ बैट कर बाते करने लगता है, इवान पूचता है कि तुम लोग क्या काम करते हो, जिस पर वो बताती हैं कि वो एयर होस्टे यूस करती हैं जिससे इवान को थोड़ा अच्छा फिल नहीं होता है इसलिए वो वहां से उट कर दूसरी कुरसी पर बैठ जाता है तब इवान अपने मुवाइल्स पर चेक करता है जिससे उसे पता चलता है कि कैप की यहां आने में अभी 20 मिनिट बागी है इसके बाद वो दोनों लड़कियां इवान से उसकी वाइप के बारे में पोस्ती हैं इवान बताता है कि उसकी वाइफ एक आर्ट गैलेरी के लिए पैंटिंग्स बनाती है वो उन्हें अपनी वाइफ की पैंटिंग भी दिखाता है ऐसे ही बाते करते करते वो दोनों इवान के बहुत नहीं लग रहा था वहीं कैप के आने से सिर्फ दो मिनिट पहले ही बेला और जेनिसेस इवान का वहां ना होने का फैदा उठा कर बात्रूम में चली जाती हैं तभी इवान जल्दी से उनके कपड़े सुखा कर बात्रूम के पास जा कर कहता है कि तुम्हारे कपड़े सूख और बाहर तुम लोगों की कैप भी आ गई है लेकिन अंदर वो दोनों मजे से नहा रही होती हैं और इवान की बातों को इगनोर कर रही होती हैं इवान के बार बार कहने पर भी जब वो बाहर नहीं आती तो इवान अपने आखों पर हात रख कर उन्हें कपड़े देने के लिए बात्रुम के अंदर चला जाता है लेकिन अंदर जाकर देखता है कि वो लड़कियां Newt होकर नहा रही होती हैं तभी वो दूनों इवान को कहती हैं कि इवान तुम भी हमें जोइन करो इतना कहकर वो इवान से चिपकने लग जाती हैं लेकिन इवान ऐसा नहीं करना चाता था क्योंकि वो एक साधी सुधा था इसलिए वो इनको इग्नोर करने की पूरी कोशिस करता है लेकिन जब वो दोनों इवान के साथ कुछ ज़्यादा ही क्लोज होती हैं तो इवान भी अपने फीलिंग्स पर काबू नहीं रख पाता और उनके साथ बातुरूम में इंटिमेट होने के बाद बेडरूम में इंटिमेट होता है वहीं कैब ड्राइबर कुछ देर तक इंदिजार करने के बाद वहां से चला जाता है अगली सुब़ जब इवान निंस से जागता है तो उन दोनों लड़कियों को वहां ना पाकर और उससे बात करने के लिए वो बाहर चला जाता है। अपनी वाइप से बात करने के बाद वो अंदर आकर वो गुस्से में उन्हें कहता है कि जल्दी से अपने कपड़े पहनो और मेरे घर से दफा हो जाओ। लेकिन कुछ दिर बाद वो देखता है कि वो दोनों अपनी और तुम कल रात हमारे साथ इंटिमेट हो चुके हो जो कि कानूनन जुर्म है इसलिए अगर तुम पुलीस को बुलाओगे तो पुलीस उल्टा तुमें ही पकड़ कर जेल में डालेगी ये सुनकर इवान सोचता है कि कल रात उसने कितनी बड़ी गलती कर दी है तभी आजा खोलने पर इवान को केरन की दोस्त वीवियन नजर आती है जहां वो इवान से ये पूछने आई थी कि कहीं उसे किसी चीज की जरूरत तो नहीं वहीं इवान उसे देखकर काफी ज़्यादा डर जाता है कि कहीं वो घर पर बेल और जेनिसिस को ना देख ले उनके बा अब वो पुलीस को सच में कॉल करने लगता है ये देखकर बेला और जेनिसिस डर जाती है और तुरंत वहां से जाने के लिए मान जाती है जिसके बाद इवान उन दोनों को कार में बैठा कर वहां से ले जाता है और कुछ दूर जाकर उनको एक घर के सामने छोड़ देता ह वहां से इवान वापस अपने घर आता है और देखता है कि बेल और जेनिसिस उनके घर को काफी गंदा कर दिया था इसलिए वो पहले अपने घर की सफाई करता है और फिर अपना आर्किटेक का काम करने के लिए बैठ जाता है तबहे उसे अपने घर में कुछ गिरने की कर बेहोस कर देती है कुछ टाइम बात जब इवान को होस आता है तो वो खूत को रस्यों से बेट पर बंदा हुआ पाता है वो जेनिसिस को चिला कर बोलता है कि मेरी रस्यां खोलो लेकिन वो उसकी एक नहीं सुनती तभी बेल इवान की बेटी की स्कूल यूनिफॉर्म प कहती है कि अगर तुम बेल के साथ इंटिमेट नहीं हुए तो हम दोनों तुम्हारे कपड़े उतार कर तुम्हारे वाइफ को वीडियो कॉल पर कहेंगे कि तुम हमारे साथ मजे कर रहे हो ये देखकर इवान उसकी बात मान लेता है इसके बाद बेल इवान के साथ इंटिम खोल लेता है और बेल को धका देकर नीचे गिरा देता है इसके बाद वो जेनिसिस के पास जाता है जो कुछ खा रही थी जेनिसिस उनके इंजेट सोल्डर पर जोड से अटेक करके उसे फिर से बेहोस कर देती है कुछ दिर बाद जब वो होस में आता है तो वो खूद को एक चेर से बंदा हुआ पाता है जहां जेनिसिस और बेल उसके साथ एक क्यूस गेम खिलने लगती हैं कुछ समय बात केरन के साथ एक काम करने वाला वरकर्स जिसका नाम लूइस था वो केरन की बनाई हुई मूर्ती को लेने उसके घर आता है ये देखकर जेनिसिस और बेल ये उसके पीछे गया है। तबी लूइस की नजर केरन की आर्ट पर पड़ती है। जिसका इन दोनों ने बुरा हाल कर दिया था। ये देखकर लूइस को इन पर सक होता है। साथ ही वो उनसे कहता है कि इवान की तो कोई कजन्स है ही नहीं। यहाँ पर अचानक लूइस को इ इसा करने से रोकता है। लेकिन तबी उसे अस्थमा का अटेक आ जाता है। वहीं लूइस का एनहेलर भी जेनेसस के पास था। वो उनसे अपना एनहेलर्स लेने की कोसिस करता है। और इसी बीच उसका पैर लड़ खडाने की वज़े से उसका सर जोड से केरन के आर्ट से तकरा जाता है। जिससे उसके सर से बलड निकलने लगता है। और कुछ सेकेंट बाद उसकी मौत हो जाती है। लूइस के मौत देखकर जेनेसस और बेल हसने लगती हैं। जैसे कि उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ा हो। उनको हसता देखकर इवान समझ जाता हैं कि ये दो साइको हैं। इसके बाद जेनेसस और बेल लूइस की डिट बॉड़ी पर आठ कवर अप करके उसके ही बॉड़ी को उसके ही गाड़ी में रखाती हैं। और वापस आकर लूइस और इवान की फोन से एक दूसरे को मैसस करके ऐसा सो कराने की कोशिस करती हैं जैसे केरिन के स उसी से बंदे हुए इवान किसी तरीके से अपनी वाइफ केरेन को कॉल करनी की ट्राइ करता है। लेकिन तभी जेनेसेस बेला के साथ वहाँ आकर उसके आईपैट छिल लेती हैं और उस पर बहुत गुसा करती हैं। इससे ये दोनों इवान की घर को पूरी तरीके से खराब कर देती हैं। उसके पास जाकर उसे ढून लेती है तभी इवान जोड जोड से चिलाकर मदद मांगने की कोसिस करता है लेकिन जैनिसेस उसे गन पॉइंट पर चुप करवा देती है यहां से सिंस सिफ्ट होता है और हम मौर्निंग में देखते हैं कि यह दोनों इवान को उस गड़े के पास ले जाकर उसे वहां दफना देते हैं लेकिन यह इवान के सर को जमीन के बाहर रखते हैं यह इवान को बताती हैं कि हम तुम्हें मारना नहीं चाते थें हम सिर्फ अपने मज़े के लिए तुम्हारा इस्तमाल कर रहे थे और हमें तुम्हें टॉर्चर करने में बहुत मज़ा आ रहा है। इसके बाद बेल इवान को उसके फोन पर वही बीडियो दिखाती हैं जिसमें वो इवान की बेटी की स्कूल यूनिफॉर्म पहन कर उसके साथ इंटिमेट हो रहे थी और ये बीडियो जेनेसिस ने रिकॉर्ड किया था। अब इस वीडियो को बेल इवान के Facebook प्रफाइल पर अपलोड करके उस पर लिखती है कि Happy Father's Day ताकि सब को लगे कि ये वीडियो खुद इवान ने अपलोड की है। कर उसको कुछ समझ में नहीं आता। वो सोचते है कि उसके जाने के बाद इवान ने अपने दोस्तों के साथ खूप पाटी की और इसी के साथ ये मूबी यहीं पर समाप्त हो जाती है।